वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पहले या पूर्व में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं, अर्थात नए अर्थ का बोध करवाते हैं, वे शब्द उपसर्ग होते हैं। जैसे प्र, अति, अधि, आ, नी, उत, अप, अभि आदि सभी उपसर्ग होते हैं। और आज हम इस वीडियो में स्वार्थ शब्द में प्रयुक्त मूल शब्द और उपसर्ग के बारे में जानेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, स्वार्थ शब्द के अंदर स्व उपसर्ग लगा होता है और जब स्व उपसर्ग अर्थ के अंदर लग जाता है तो स्वार्थ बनता है। यानी स्वार्थ शब्द के अंदर स्व उपसर्ग होता है और इसका मूल शब्द अर्थ होता है। इसके अलावा परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण उपसर्ग शब्दों के बारे में विस्तार से जान लेते हैं। यानी वे उपसर्ग कौन-कौन से हैं जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, आइए कुछ इस बारे में भी बात कर लेते हैं। नंबर वन है अन्यावश्यक, यानी अन्यावश्यक का उपसर्ग होता है अन्य और इसका मूल शब्द होता है आवश्यक। नंबर टू है पुरोहित, और पुरोहित में पुर शब्द उपसर्ग होता है और हित शब्द मूल शब्द होता है। नंबर थ्री है अत्याचार, यानी अत्याचार शब्द के अंदर अति शब्द उपसर्ग होता है और आचार शब्द मूल शब्द होता है। नंबर फोर है स्वार्थ। स्वार्थ स्व प्लस अर्थ से मिलकर बना होता है और इसके अंदर स्व शब्द उपसर्ग होता है और अर्थ शब्द इसका मूल शब्द होता है। नंबर फाइव है स्वागत। स्वागत सु प्लस आगत से मिलकर बना होता है और इसके अंदर सु जो शब्द होता है वह उपसर्ग होता है, यानी स्वागत शब्द का सु शब्द उपसर्ग होता है और आगत शब्द मूल शब्द होता है। इस तरह से आगत के अंदर जब सु उपसर्ग लग जाता है तो स्वागत बनता है। नंबर सिक्स है उपन्यास। उपन्यास शब्द में उप जो शब्द होता है वह उपसर्ग होता है और न्यास शब्द इसका मूल शब्द होता है। नंबर सेवन है पराधीन। दोस्तों, पराधीन के अंदर परा उपसर्ग लगा होता है और अधीन जो होता है इसका मूल शब्द होता है। नंबर एट है विज्ञान। दोस्तों, विज्ञान शब्द में वी उपसर्ग लगा होता है और ज्ञान इसका मूल शब्द होता है। नंबर नाइन है उपवन। दोस्तों, उपवन के अंदर उप उपसर्ग होता है। नंबर टेन है दुबला। दोस्तों, दुबला के अंदर दु उपसर्ग लगा होता है। इस तरह से दोस्तों, अगर आपको उपसर्ग समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।
मिलेंगे एक बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें।